अंग्रेजों ने इस देश में बहुत सारे कानून बनाये थे डिवाइड और रूल करने के लिए, लूटने और बांटने के लिए, लेकिन कांग्रेज ने भी बहुत से कानून बनाये इस देश को डिवाइड और रूल करने के लिए और लूटने और बांटने के लिए. 1991 में पहला कानून बनाया प्लेसेजाव वर्षिप एक्ट और हिंदू जैन बौध सिख के लिए कोट का दर्वाजा बंद कर दिया 1992 में दूसरा कानून बनाया इस देश को हिंदू और मुसलिम में बांट दिया आलब संख्यक बाउसंख्यक में बांट दिया हिंदू ला हिंदू जैन बहुत सिख पे लागू होता है लेकिन हिंदू को मिजर्टी बना दिया सिख जैन बहुत को माइनाटी बना दिया यह इसकी डिवाइड रूल की पॉलिटिक्स थी और तीसरा जो सबसे घटिया कानून बनाया कांग्रेस ने 25 में जिसको कहते वख्याय। जिसको मैंने सुप्री कोट में चलंज किया और इसकी अगली सुनोाई भी सुक्रीम कोट में होगी क्योंकि हमाई कोर्ण से ट्रां कर दिया कि मैंटर हाई कोने भलके सुप्रीम कोोट मेंoj डॉले शयों के सारे Бर मुसलिम होते हैं। उसमें हुआ है कि किसी भी जमीन पे जाके कहएं यह जमीन वक्फ्टफ की है तो आप उसके आरडर के खिलाफ उसकी नोटिस के खिलाफ नियरभाई कोट में नहीं आपको जाना पड़ेगा वक्फ ट्रैबॉनल में कहने का मतलब अगर मेरत में या मुझबफवन झ़र में किसी की जमीन पर वचे ब बोड कह दे यह वाख्त की जमीन है तो वह मेरट की Henri के कोड़ या मुझबफवन निगर के कोड़ में नहीं जा सकता उसको सकता उसको जाना पड़ेगा लखनू जो मेरट मुझबफवन निगर से 70 किलोमेटर दूर बाउध के लिए नहीं है, ऐसा कानून यहुदियों के लिए नहीं है, ऐसा कानून पारसियों के लिए नहीं, किसी के लिए नहीं, केवल और केवल एक कम्यूनिटी के लिए कानून बनाया कांग्रेस की सरकाने 1995 में, वो है मुस्लिम्स के लिए, और इस कानून में इतनी शक्त गरीबों का धर्मांतरण करा रहा है आदिवासी एरिया में जहां लोग कानून नियम को जादा नहीं जानते वहां पे ये नोटिस देता है और कहता है कि एक तरीका है अगर आपको जमीन बचानी है तो इसलाम कबूल करो लो मुसलिम बन जाओ तो इस तरीके से 36 गड की एरिया में महारास्टा की एरिया में और भी जहां पे पिछड़े लोग रहते हैं गरीब रहते हैं जिनको नियम कानून जादा नहीं पता वहां पे ये कनवर्जन का कारण भी बन गया है इसलिए मैं कहरा हूँ ये कानून खतम होना चाहिए घटिया कानून बनाना सबसे बड़ा राष्टदो है और घटिया कानूनों के खिलाप चुप रहना भी सबसे बड़ा राष्टदो है मैं इस देश के सांसुदों से निवेधन करता हूं विधाईकों से निवेधन कांग्रे से इस कानून को बना के उतने ही दोसी वो लोग है जो इस कानून पे मौन है जो लोग इस कानून के खिलाफ चुप हैं मैं उनको देश भक्त नहीं मानता घटिया कानून बनाना देश द्रो है तो घटिया कानूनों पे चुप रहना भी देश द्रो है घटिया कानू सब के लिए होता दो बात समझ में आती थी, लेकिन केवल मुस्लिम्स के लिए ऐसा कानून, बाकि किसी को ऐसा कानून नहीं, क्या हिंदू इस देश में दूसरे दरजे के नागरिक है, क्या जैन इस देश में सेकंड क्लास सिरिजियन है, क्या बौद इस देश के सेकंड क्लास सिटिजन है यह सब बराबर हैं तो कानून सब के लिए एक होना चाहिए कानून सब के लिए कामन होना चाहिए इस तरीके से मुसलिम्स के लिए एक कानून अलग से यह देश की एक्ता खंड़ता के खिलाफ है constitution के basic structure के खिलाफ है इसलिए इस कानून को मैंने challenge किया है मैं सबसे निवेदन करता हूँ इस कानून के खिलाफ बोलिए social media में बोलिए, publicly बोलिए सडक पे उतरिए, सांसुदों का गहराओ करिए अपने विधायकों का गहराओ करिए क्योंकि ये समाधान सडक संसद सुप्रिम कोर्ट से होगा आप अगर सांसद नहीं है सुप्रिम कोर्ट नहीं आ सकते हैं तो कम सडक पे उतरिए इन तीनों कानूनों के खिलाफ बोलिए 1991 का Places of Worship Act 1992 का Minority Commission Act और 1995 का WorkPet इन तीनों कानूनों को खतम करने के खिलाफ आवाज उठाइए जय हिंद जय भारत